हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। क्या सरपंच उम्मीदवार पंच का भी चुनाव एक साथ लड़ सकती है? इसमें कहने का मतलब है, क्या सरपंच और पंच का चुनाव एक साथ कोई उम्मीदवार लड़ सकता है? तो इसके बारे में आपको पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देंगे। यदि आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करें। सरपंच उम्मीदवार आखिर पंच का चुनाव लड़ेगा क्यों? आखिरकार तो वो सरपंच का चुनाव लड़ ही रहा है। जो मुख्य उम्मीदवार होते हैं, मुख्य उम्मीदवार कहने का अर्थ जिस, जिसके जीतने का चांसेस ज़्यादा रहते हैं वो तो नहीं लड़ेंगे पंच का चुनाव एक साथ, लेकिन जिसके हारने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं वो ऐसा करते हैं कि वो सरपंच का भी चुनाव लड़ते हैं और पंच का भी चुनाव लड़ते हैं। तो ऐसा हो सकता है कोई उम्मीदवार पंच और सरपंच दोनों का चुनाव एक साथ लड़ सकता है। बाई चांस यदि वो उम्मीदवार सरपंच और पंच दोनों का चुनाव जीत जाता है तो उन्हें एक, एक पद से इस्तीफा देना होता, संभवतः वो पंच के पद से इस्तीफा देंगे। लेकिन किसी कारण यदि वो पंच के पद से इस्तीफा नहीं देते हैं तो उनका सरपंच का पद स्वतः ही समाप्त हो जाता है, वो सरपंच नहीं रहेंगे। हालांकि ऐसी घटनाएं बहुत ही कम होती है। ये बात सत्य है कि सरपंच उम्मीदवार पंच का भी चुनाव एक साथ लड़ सकता है और दोनों चुनाव जीत जाता है तो उन्हें एक पद से इस्तीफा देना होता है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगी तो लाइक जरूर करें।